दस्तों आप सभी को बता दिया जाए कि ये जो 24 वा मैच है वो था रोयल चलेंजर्स बेंगलर और चैनने सूपर किंग्स के बीच में जहां पर चैनने सूपर किंग्स ने पहले बल्ले बाजी करते हुए एक विशाल स्कोर खड़ा कर दिया था 227 रन का टार्गेट दिया था यहां पर RCB को लेगिन RCB ने जवाब में चैज करने के लिए जब उत्री तो मातर 210 रन पर ही पूरी टीम सिमट गई या यू कह सकते हैं कि रन नहीं बना पाई और 8 रन से इस मैच को गवा दिया उसके बाद में दोस्तों ये देखेगा चैनने सूपर किंग्स छलांग लग नंबर 3 पोजिशन पे पहुंच चुके है तो दोस्तों आपको मारी दवारत दी गई जानकर अची लगी होगी हमारे दोपर दी गई हो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो कमेंट्स वोक्स में अपने कमेंट्स जरूर किचेगा और हाँ अगर यूट्झ आगे आने वाले मैचों में भी हम आपको इसी प्रकार की पॉइंच टेबल से रूबरू करवाते जाएंगे और जो जो मैच होंगे टीक उनके बाद में जो जो पॉइंच टेबल में बदला होंगे सब हम बताएंगे बस आप एक छोटा सका